Rainbow 7 channel की ओर से मदन गोपाल का सतरंगी नमस्कार। tourist के लिए इन्फॉर्मेटिव video और लेटेस्ट वीडियो उपलब्ध करवाने वाले चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और अच्छे से कमेंट भी कीजिएगा। यहाँ घूमने के लिए यदि आपको चीपेस्ट बजट में विश्वसनीयता के साथ टैक्सी की आवश्यकता है तो ईमेल नीचे दिया गया है, तो आप ईमेल भेज सकते हैं और वीडियो आगे देखिएगा। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही सुंदर नज़ारे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आएंगे। तो आपको यहाँ जो मैं दिखा रहा हूँ यहाँ की यात्रा करनी है, यानी Atal Tunnel से आगे का जो स्वर्ग का जैसा नज़ारा आपको यदि देखना है एज ए tourist, तो फिलहाल tourist को अलाउड नहीं किया जा रहा है, लेकिन मैं एक तरीका बताऊंगा, उस तरीके से आप जा सकेंगे। तो वो तरीका जानने के लिए वीडियो को आप देखिएगा पूरा, क्योंकि यहाँ के जो नज़ारे हैं वो अल्टीमेट है। ये आज का ही वीडियो है, यानी 14 फरवरी का वीडियो है। तो इसके अंदर आपको देखिएगा बर्फ़ कितनी है, रास्ता यानी रोड condition क्या है। तो निवेदन रहेगा, पहला निवेदन कि आप 4x4 गाड़ी लेकर आएँ, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। और साथ में दूसरी आपसे मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप ब्लैक गोगल्स यानी काला चश्मा ज़रूर लेकर आइएगा, क्योंकि मौसम साफ है और जो सन बर्न की समस्या हो सकती है, आंखों के अंदर जलन हो सकती है, क्योंकि जब सनरे यानी सूर्य की किरणें इस बर्फ़ के ऊपर गिर कर वापस आपकी आंखों में आएगी तो एज ए मिरर का कार्य करेगी, उससे आपको बहुत तकलीफ हो सकती है। और साथ में पानी का भी यूज कीजिएगा। तो ये यहाँ की यात्रा करने से पहले मैं सावधानी ज़रूर बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ जो एनवायरनमेंट है और जो मैदानी इलाकों में प्लेन्स में रहते हैं उनको ये जानकारी नहीं होती है। तो यहाँ आते वक्त आपको ज़रूर पानी का पूरा प्रयोग कीजिएगा। पानी, क्योंकि आपको प्यास नहीं लगेगी, क्योंकि यहाँ का जो ठंडा मौसम है इस वजह से, और आपको पानी पीते रहना होगा। और आपको मैं आगे एक फ्रोजन वाटरफॉल भी दिखाने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हम आपको लिए चलेंगे सिसु। सिसु विलेज है जहाँ परमिट चेक किए जाते हैं, आगे आपको पुलिस वगैरह है वहाँ चेक करते हैं, और सिसु हेलीपैड तक आपको लिए चलेंगे। सिसु वही जगह है जहाँ के जो पीले पीले कलर के पेड़ जो फेमस हुए थे वो आपको मैं आगे दिखाने वाला हूँ। तो नज़ारे बहुत ही शानदार है और इस वीडियो को आपको अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो बर्फ़ सड़क से तो ये पिघलना प्रारंभ हो चुकी है, तो कहीं कहीं कीचड़ ज़्यादा है तो स्लिपरी रोड भी है, इसलिए मैं 4x4 गाड़ी रिकमेंड करूंगा। और वैसे आपको बता देता हूं कि जो यहाँ के लोकल्स है वो तो नॉर्मल जो मारुति अल्टो है उसको भी पार करके ले जाते हैं, वो थोड़ा सा उनको बर्फ़ में चलाने का अनुभव रहता है। तो यह नज़ारे आपको कैसे लग रहे हैं, और यह शायद फर्स्ट बार है किसी चैनल के ऊपर, क्योंकि Atal Tunnel अभी tourist के लिए खुली नहीं है तो लोकल्स के लिए खुली है, इसलिए आपको हम दिखा रहे हैं और आपको तरीका भी बताएंगे कि वो कैसे जाना है। इससे पहले बता दें कि Atal Tunnel के लिए फ़िलहाल कोई परमिट की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आए थे और सरकार विचार कर रही है कि परमिट यहाँ आपको अप्लाई किया जाए, क्योंकि जैसे अभी रोहतांग पास भी खुलेगा तो लोग इधर से उधर आएंगे तो परमिट वहाँ होगा, और यदि आप Atal Tunnel के थ्रू वापस रोहतांग जाएंगे तो परमिट की ज़रूरत होती है, या रोहतांग से इस तरफ आएंगे तो भी परमिट की ज़रूरत होती है। लेकिन फ़िलहाल आप Atal Tunnel पार करके सिसु तक आप जाएंगे तो कोई परमिट की आवश्यकता नहीं है, न केलांग की है। और आपको बता दें कि यहाँ अभी स्नो फेस्टिवल चल रहा है जो 25 मार्च के लगभग चलेगा, यानी ये 2 महीने तक चलने वाला है। इस लाहौल घाटी का सबसे बड़ा फेस्टिवल है और इसमें विभिन्न प्रकार की आकृतियाँ आपको देखने को मिलती है। और मैं अपने जो चैनल है, फेसबुक पेज है सॉरी, इसी नाम से है, rainbow 7 से, और यदि आप नहीं जुड़े हैं तो वहाँ आपको हम लाइव वीडियो दिखाते हैं। यहाँ हम लाइव ज़्यादा नहीं कर पाते हैं, कुछ लिमिटेशन है। तो आप सामने देखिए फ्रोजन जो वाटरफॉल है, ये फ्रोजन वाटरफॉल है, जमा हुआ है और थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है। हम किसी वजह से यहाँ थोड़ा सा रुक नहीं सके, इसलिए सॉरी। लेकिन ये देख लीजिए फ्रोजन वाटर है, आप इसको वापस रिवाइंड करके आप वीडियो देख सकते हैं। थोड़ा सा हमें जल्दी है इसलिए यहाँ नहीं रुक रहे हैं। और ये नज़ारे देखो, पूरी रिवर है, एकदम पूरी रिवर बेड है, रिवर है वो एकदम फ्रोजन जम चुकी है और बर्फ़ चारों ओर है और अच्छा क्लाइमेट है। यदि आप आना चाहें तो आ सकते हैं। अभी tourist भी बहुत ज़्यादा आए हुए हैं। और आप कमेंट करेंगे तो फेसबुक इसी पेज नाम है rainbow 7 से फेसबुक पेज है, उस पर लाइव करेंगे तो आपको लाइव हम दिखाने का प्रयास करेंगे। तो ये पेड़ आपको याद आ रहे होंगे कि ये फेमस हुए थे, यहाँ पीले कलर के जो फूल पत्ती की वजह से फेमस हुए थे। और यहाँ जो है जो पुलिस है या कंट्रोल रूम बना हुआ है उसमें चेक किए जाते हैं। वैसे Atal Tunnel पर भी चेक किए जाते हैं। यदि आप यहाँ हेलीपैड तक जा रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और हेलीपैड से आगे जाएंगे तो आपको यहाँ एंट्री की जाती है गाड़ी की। आपको बता दें इस जगह का नाम है सिसु विलेज, जो tourist के लिए बहुत ही पॉपुलर है और ये पेड़ भी बहुत पॉपुलर हुए थे। और इसके मैं फ़ोटो आप कहेंगे तो फेसबुक पेज पर लगा दूंगा। और मेरा एक पेज ग्रुप भी बना हुआ है फेसबुक पर। वो ग्रुप इसलिए बनाया है कि आप और हमारे बीच संवाद होता रहे फ़ोटो के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से, क्योंकि आपने यदि यहाँ हिमाचल की या कहीं भी की यात्रा की है तो अपना फ़ोटो या वीडियो हिमसागर नाम से पेज बना हुआ है, सॉरी ग्रुप बना हुआ है, उसका लिंक मैं डाल रहा हूँ। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ चेकिंग पूर्णतया चेक होने के बाद ही आपको गाड़ी छोड़ी जाती है। थोड़ा सा इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, और यदि आप सिसु, इसी गांव का विलेज है, सिसु का नाम है सिसु विलेज, के आगे आप हेलीपैड तक जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी, तो आपको कोई एंट्री कराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आगे जाएंगे, आप तांदी जा रहे हैं, उदयपुर जा रहे हैं या आप केलोंग जा रहे हैं, तो आपको एंट्री करानी मस्ट होती है। और नज़ारे बहुत ही खूबसूरत आने वाले हैं, वीडियो आप पूरा देखिएगा। और बर्फ़ हटाने के लिए ये जेसीबी मशीन और किसी भी प्रकार के रेस्क्यू के लिए यहाँ की पुलिस बहुत ही तत्पर रहती है। और आपातकाल के लिए आप डायल कीजिएगा 1077, ये हिमाचल का इमरजेंसी नंबर है, तो 1077 नंबर है, इसको आप डायल कर सकते हैं। तो यह नज़ारे आपको कैसे लग रहे हैं, तो हमने सोचा क्यों ना आपको आज सीधा ही डायरेक्ट ही दिखा देवें। अब हम बात करना चाहेंगे कि इस जो लाहौल वैली है, लाहौल स्पीति, स्पीति अलग रीजन है, ये लाहौल का इलाका है, तो इसकी यहाँ आप यात्रा करना चाहते हैं, Atal Tunnel पार करके सिसु विलेज केलांग जाना चाहते हैं, तो आपको करना होगा यह कि आपको ऑनलाइन होटल बुकिंग करानी होगी इसी रीजन के अंदर, यानी केलोंग करवा लीजिएगा या लाहौल स्पीति का कोई भी इलाका लाहौल का, वहाँ ऑनलाइन बुकिंग करके आपको वो बुकिंग है वो आपका प्रिंट आउट निकाल के और यहाँ Atal Tunnel पर आप जब दिखाएंगे तो आपको आने दिया जाएगा। बस यही तरीका था यहाँ आने का। और इस यानी ये स्वर्ग है, स्वर्ग के समान नज़ारे हैं, मेरे तो स्वर्ग जैसे लग रहे हैं, आपको कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। और आपको बता देवें कि यहाँ आप जो गर्म कपड़े हैं वो ज़रूर पहन के आइएगा, क्योंकि थोड़ा सा मौसम है वो ठंडा मौसम है और यहाँ का जो लुत्फ़ तभी उठा सकेंगे कि आप स्वस्थ रहेंगे। तो यदि आप बीमार हो जाएंगे तो इस बात का विशेष ख्याल रखिएगा। और आगे है सिसु विलेज का हेलीपैड, जहां कार पार्किंग की व्यवस्था रहती है, आप वहीं खड़े करना होता है आपको। और इसके पश्चात आप इधर उधर घूम सकते हैं। घाटी बहुत ही सुंदर है और स्नो फेस्टिवल भी चल रहा है। तो आप 17 तारीख को, 17 को ये खुल रही है स्पीति वैली, जिसका वीडियो मैंने बना दिया है। आप वहाँ जाना चाहें तो जा सकते हैं, उसके लिए कोविड रिपोर्ट चाहिएगा और यहाँ के लिए कोविड रिपोर्ट की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये आ चुका है सिसु विलेज का हेलीपैड और कई जो यहाँ लोकल्स आए हुए हैं। और एज ए tourist आप आना चाहें तो मैंने तरीका बता दिया है। और वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा, अच्छा सा कमेंट कीजिएगा और कोई भी क्यूरी है तो पूछ भी सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो किस पर बनाएं वो भी ज़रूर लिखिएगा। सामने स्वर्ग जैसा नज़ारा है और वीडियो बहुत ही प्यारा होगा। तो आप अभी हम करते हैं समाप्त। जय हिंद, जय भारत।